फ्रेंड्स, आज का मौसम बहुत ही अच्छा है, हल्की हल्की सी बारिश हो रही है और पौधे सब देखिए कितने खुश नज़र आ रहे हैं। तो फ्रेंड्स, मैं जो गांव से कटिंग लेके आई हूँ तो आज उसे मैं लगाऊंगी। आज का वीडियो उसी पे है, कौन कौन से मैं कटिंग लेके आई हूँ, वो भी बहुत सारे कटिंग लाई हूँ, बहुत सारे बीज भी लाई हूँ। तो कल शाम मैं नहीं लगा पाई फ्रेंड्स, क्योंकि कल थोड़ा काम ज़्यादा हो गया था, इसीलिए अभी मैं कटिंग लगाने आई हूँ। यहाँ पे देखिए सारे पॉट में पानी भर गया है फ्रेंड्स, और इस सब के मिट्टी गीले है ही, तो हमें अभी ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ेगी। गांव जाने से पहले जो भी पॉट खाली थे, जो मिट्टी थे फ्रेंड्स, मैं पॉट में डाल के उसको धूप में छोड़ दी थी और आई हूँ तो उसमें बहुत अच्छे से बारिश का पानी भी चला गया है। तो मैं आज उसी में कटिंग लगा देती हूँ। तो देखिए मैं कल कटिंग सबको पानी में डाल के छोड़ दी थी फ्रेंड्स, तो अभी मैं लगा देती हूँ। तो ये छोटे-छोटे टुकड़ों में ही कटा हुआ है, तो हम इसको और भी छोटा नहीं करेंगे, सिर्फ नीचे के कुछ पत्ते सब हटा के हम कटिंग को लगा देंगे। तो बारिश के टाइम में आप किसी भी पौधे का कटिंग फ्रेंड्स लगा सकते हो, बहुत आसानी से लग जाते हैं। इसमें देखिए गुलदाउदी की कटिंग है, ये वही गुलदाउदी हैं फ्रेंड्स जो मैं यहाँ से कटिंग लगा के ले गई थी। आज मैं वहाँ से कटिंग लेके आई हूँ। तो अभी उम्मीद है कि कटिंग सब फ्रेंड्स बहुत अच्छे से लग जाएंगे और हमारे पास बहुत सारे पौधे तैयार हो जाएंगे। तो चलिए देखिए इसमें पोर्चुलका लगा हुआ है। गुलाब का कटिंग मैं इसी में लगा लेती हूँ, क्योंकि मैं गुलाब को फ्रेंड्स प्लास्टिक के पॉट नहीं देना चाहती, क्योंकि मिट्टी के पॉट में पानी जल्दी सूख जाते हैं। अभी बारिश बहुत ज़्यादा हो रही है, तो पता नहीं आगे बारिश का टाइम आने वाला ही है। तो इस बार मुझे लग रहा है कि दिल्ली में बहुत ज़्यादा बारिश होगी। तो देखिए यहाँ पे हल्दी थोड़ा सा लगा दी हूँ जड़ में और इसको इसमें लगा लेती हूँ फ्रेंड्स जल्दी जल्दी से सारे कटिंग को। और देखिए तो यहाँ नीचे मैं एक लकड़ी के सहायता से जितने मोटे के ये कटिंग है उतने यहाँ पे होल्ड कर ली हूँ और इस कटिंग को इसमें लगाती हूँ। इसमें मैं हल्दी लगाई हूँ रूटिंग हार्मोन की जगह पे। अभी मैं और कुछ भी नहीं दूंगी इसको, सिर्फ पानी तो अभी हो ही रही है तो उसी में रख देती हूँ। बारिश का पानी इसमें चला जाएगा तो बहुत ही अच्छा हो जाएगा हमारे कटिंग के लिए। और बारिश के टाइम में आप किसी भी चीज़ का कटिंग लगा सकते हो, कोई भी पौधा हो। तो अगर लगातार बारिश हो रही है तो आप उसे कम बारिश वाली जगह पे रख दो जहाँ पे कि कम पानी जाते हैं, एक दो दिन रहने दो जिससे कि बारिश का पानी अच्छे से चला जाए। तो देखिए मैं गुलाब के सारे कटिंग लगा ली, इसमें कुछ में मैं गुलदाउदी भी लगा दी हूँ।
क्योंकि अभी हमारे पास उतने सारे पॉट नहीं हैं फ्रेंड्स। तो अगर इसमें गुलदाउदी तैयार हो जाएगा तो बाद में मैं इसकी कटिंग लेके दूसरी जगह लगा दूँगी, या तो इसमें से निकाल के कोई दूसरा पॉट दे दूँगी। तो अभी मैं इसी सब में गुलदाउदी को भी लगा दूँगी। तो इसमें मैं Hibiscus को लगा लेती हूँ। तो Hibiscus मैं एक जो झुमका वाले Hibiscus कहते हैं वो लेके आई थी, और जो आंगन में फ्रेंड्स खिले हुए थे ऑरेंज कलर के, उसमें से लाई थी, और पीला वाला भी एक छोटा सा ब्रांच लाई हूँ। तो और कुछ मैं अस्थल कमल का लाई हूँ कटिंग, तो उसको भी लगा देती हूँ। तो फ्रेंड्स देखिए इस सब का भी मैं नीचे का पत्ते भी नहीं हटाई हूँ, ऐसे लगा देती हूँ, क्योंकि एक हाथ से अभी फ़ोन पकड़ी हूँ, बाद में मैं ब्लेड की सहायता से कट कर दूँगी, नहीं तो ये दो चार दिन में अपने आप ही इसमें से टूट के गिर जाएगा। तो इसमें गुलदाउदी की कटिंग लगा लेती हूँ। गुलदाउदी का फ्रेंड्स छोटा कटिंग बहुत आसानी से लग जाते हैं। मैं यहाँ से कटिंग लगा के ही गाँव लेके गई थी। और देखिए इसमें मिट्टी के बहुत ही अच्छा है, भुरभुरी है मिट्टी। तो मैं कुछ कटिंग को मिट्टी के पॉट भी दूँगी और कुछ को प्लास्टिक में भी लगा लेती हूँ। तो जो हमारे पास अभी खाली है मैं उसी में पौधे सबको लगा देती हूँ। तो देखिए नीचे के जो दो तीन पत्ते होते हैं, दो तीन नोट को हम खाली करके मिट्टी के अंदर दबाएंगे और दो तीन नोट बाहर रखेंगे। तो हमें गुलदाउदी की कटिंग लेना है फ्रेंड्स छः से सात इंच तक का, जिस और इसका सॉफ्ट कटिंग लेना है। जैसे हम Hibiscus से गुलाब सबका मेच्योर कटिंग लेते हैं, जो थोड़ा ब्राउन हो जाता है ब्रांच, उसका कटिंग लेते हैं। तो गुलदाउदी में ऐसा नहीं है, गुलदाउदी के जो ऊपर का ब्रांच रहते हैं उसे ही हम कटिंग में लगाते हैं, बहुत आसानी से तैयार हो जाते हैं फ्रेंड्स। तो ये कुछ कटिंग बच गए हैं जिसको मैं नीचे के बालकनी में लगाऊंगी। और इस सब पॉट को फ्रेंड्स मैं बारिश के पानी में रख देती हूँ, जिससे कि बारिश का पानी थोड़ा सा चला जाएगा। तो देखिए मैं सारे पौधे को अपने जगह पे रख दी हूँ, बीच बीच में गुलदाउदी को यहाँ पे रख दी हूँ फ्रेंड्स। बीच का मैं नहीं दिखा पाई क्योंकि बारिश हो रही है और क्योंकि यहाँ पे फिर रिकॉर्ड करने में दिक्कत होती। और देखिए अब और कटिंग सब जो बच गए थे वो सबको यहाँ वहाँ जो भी अभी मुझे लगा जगह खाली है वहाँ पे मैं लगा दी हूँ। तो देखती हूँ कि मुझे इस बार इसमें से कितने का रिजल्ट मिलता है, क्योंकि मैं बहुत सारे कटिंग लगाती रहती हूँ फ्रेंड्स, पर तेज़ धूप में हमारा गार्डन है तो वहाँ पे उतना अच्छा रिजल्ट मुझे नहीं मिल पाता है। इस बार देखिए बारिश का टाइम है तो हो सकता है कि मुझे अच्छा रिजल्ट मिले। और देखिए हाइब्रिड पोर्चुलका सब थोड़ा बारिश में ख़राब हो गया है, पर्सलेन भी आज खिले हुए हैं, बहुत ही खूबसूरत लग रहे हैं। तो हाइब्रिड पोर्चुलका फ्रेंड्स तेज़ धूप में ही अच्छे से चलते रहते हैं। तो यहाँ पे देखिए गुलाब सबको मैं यहाँ पे रख दी हूँ, आगे पीछे पोर्चुलका को रख दी हूँ, क्योंकि इस बारिश के बाद जब फ्रेंड्स धूप निकलते हैं तो बहुत ही ज़्यादा तेज़ धूप रहता है, तो हमारे पौधे को बहुत ज़्यादा नुकसान करते हैं। तो इसीलिए मैं यहाँ पे थोड़ा छाया रहेगा, और क्योंकि पोर्चुलका सबका ब्रांच काफ़ी लंबा लंबा है और Hibiscus को फ़िलहाल मैं यहाँ पे रख दी हूँ। तो जैसे जो मौसम रहेगा उस हिसाब से हम पॉट सबको जगह दे देंगे फ्रेंड्स। और cutting को हमें ज़्यादा हिलाना नहीं है, इसीलिए मैं ऐसी जगह पे फ़िलहाल रखी हूँ जो मुझे उठाना ना पड़े। तो हो सकता है कि इसी जगह पे इन सबको रहने दूँ, उठाने की मुझे ज़रूरत ही ना पड़े। तो देखिए बारिश तो अभी बहुत अच्छे से हो रहे हैं चार पाँच दिन से, और हमारे पौधे सब बहुत अच्छे ग्रोथ पे हैं। Hibiscus में आज एक फूल खिला हुआ है इस वाले पौधे में, और देखिए पौधे सब कितने खुश नज़र आ रहे हैं। और हमारा देखिए यहाँ पे ये पीले फूले खरबूजे का फूल है, बहुत ही खूबसूरत लग रहा है। और इसमें देखिए मैं दो जगह पे पेटूनिया का भी cutting लगाई हूँ, इसमें इसका भी cutting बहुत आसानी से फ्रेंड्स से तैयार हो जाते हैं। तो देखिए इस सब में मैं लगा दी हूँ। देखिए इस सब के फूल का कलर बहुत ही खूबसूरत लगता है और बहुत आसानी से cutting तैयार हो जाते हैं और बीच गर्मी में भी बहुत अच्छे से खिलते रहते हैं। तो मुझे बहुत ही ज़्यादा पसंद आया ये पौधा, तो इसीलिए मैं इसका बहुत सारा cutting लगा दी हूँ। यहाँ पे हमारा अपराजिता, चंपा, जेड प्लांट देखिए बहुत ही अच्छे ग्रोथ पे ये सब आ रहे हैं। पोर्चुलका सब भी बहुत अच्छे से खिल रहे हैं। तो अभी देखिए हल्के हल्के से बारिश हो रही है, सुबह हल्का सा धूप था फ्रेंड्स, तो इसीलिए कुछ फूल सब जो है पोर्चुलका के वो अच्छे से खिले नहीं हैं, कुछ खिले हुए हैं। तो फ्रेंड्स cutting का जो भी रिजल्ट मुझे मिलेगा आने वाले टाइम में मैं आप सबके साथ शेयर करूँगी फ्रेंड्स। आज का वीडियो कैसा लगा ये कमेंट में अवश्य बताना, और अगर आज का वीडियो आप सबको थोड़ा भी पसंद आया है तो वीडियो को लाइक ज़रूर ही कर देना। अगर चैनल पे पहली बार आए हो, अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके सपोर्ट करो। अगर आप सब ये वीडियो फेसबुक पे या दूसरे जगह कहीं देख रहे हो तो वहाँ भी मुझे फॉलो करना। और अभी भी आप पोर्चुलका के cutting लगा सकते हो फ्रेंड्स, मुझे बहुत ही अच्छा ये पौधा लगता है। और देखिए अभी कितने खूब नज़र आ रहे हैं बारिश के पानी से। तो हम कितना भी fertilizer दे दें फ्रेंड्स, पर जो बारिश का पानी होता है वो कोई भी fertilizer नहीं होता है। देखिए बहुत ही खूबसूरत लग रहे हैं, हरे भरे लग रहे हैं। तो फ्रेंड्स आज का वीडियो मैं यहीं पे ख़त्म कर रही हूँ। आने वाले टाइम में मैं आज के वीडियो का रिजल्ट दिखाऊंगी। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में।